तो हेलो दोस्तों, आ गए एक और नए वीडियो के साथ और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं scanner class के बारे में और जो इंपोर्ट वाला जो होता है import java dot util dot star जो आप लिखते हैं वो आप क्यों लिखते हैं, इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं बेसिकली। तो ये video import java dot util dot star के बारे में ही होगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं input by using scanner class. तो input by using scanner class जो आप इनपुट करते हैं बहुत कुछ, जैसे कि इंटीजर आपने इनपुट लिया और स्ट्रिंग आपने इनपुट लिया, वो आप scanner class के द्वारा लेते हैं इनपुट, तो वो किस तरह से काम करता है। तो scanner class में जो सबसे पहला चीज़ आप लिखते हैं, इंपोर्ट कराते हैं java dot util dot scanner भी लिख सकते हैं या स्टार भी लिख सकते हैं। तो वो क्या चीज़ है, तो यहाँ पर देखिए, the scanner class is latest development in Java which allows the user to read values of various type. जो ये scanner class है वो सबसे लेटेस्ट डेवलपमेंट है जावा में। जो जावा जो बना है उसमें सबसे लेटेस्ट डेवलपमेंट ये scanner class है, जो कि अलाउ करता है यूज़र, यानी कि जो कंप्यूटर पर बैठ कर लिख रहा है और जो वैल्यू दे रहा है, तो उसको अलाउ करता है कि वो रीड कर सके वैल्यूज़ हर एक तरह के, जैसे कि इंटीजर हो गया, स्कैनर हो गया, कैर हो गया, उस तरह के वैल्यू को वो रीड कर सके, समझ सके। तो उसके उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, the scanner class is defined within a Java package that means java dot util dot star. ये जो scanner class है वो एक जावा पैकेज के अंदर डिफाइंड होता है। जावा पैकेज जो आप import java dot util dot star लिखते हैं, इंपोर्ट कराते हैं ना java dot util dot star या java dot util dot scanner, तो जो आप इंपोर्ट कराते हैं ये एक जावा का पैकेज है जो कि scanner class का जो सब फंक्शंस है उसको एक्सेस करता है। यानी कि scanner class को मतलब इंपोर्ट कर देता है आपके प्रोग्राम में कि आप जो scanner class के सारे फंक्शंस है उसको आप यूज़ में ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए वही लिखा है, the scanner class is defined within a Java package that is java dot util dot star. ये जो scanner class है वो import java dot util dot star जो आप करते हैं, जो java dot util dot star है उस पैकेज के अंदर ही डिफाइंड है। यानी कि जो मान लीजिए धरती है तो इसके अंदर ही लिविंग थिंग्स एग्जिस्ट कर रहा है। तो लिविंग थिंग्स जो एग्जिस्ट कर रहा है वो किसके अंदर कर रहा है, अर्थ के अंदर, अर्थ के बाहर नहीं कर रहा है। तो यही चीज़, ये जो java dot util dot star है वो उसी के अंदर ये scanner class एग्जिस्ट करता है। scanner class का आप काम में ले सकते हैं।
तो उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, scanner class is available in system package java dot util. तो ये जो है scanner class वो अवेलेबल रहता है पैकेज के अंदर जो java dot util है। You have to import java dot util package to perform the different task in scanner class. अगर आपको scanner class के फंक्शंस का सबका इस्तेमाल करना है तो आपको इंपोर्ट करना होगा ये java dot util वाला पैकेज को। The process to import java dot util package is shown as below. तो आपको जो java dot util जो पैकेज को इंपोर्ट करना है, यानी कि उस प्रोग्राम के अंदर उसको अवेलेबल करवाना है, तो अगर आपको इंपोर्ट कराना है तो आपको ये लिखना पड़ेगा import java dot util dot scanner semicolon. तो स्कैनर के जगह पर आप एक स्टार भी लगा सकते हैं, दोनों का मतलब एक ही है। तो कुल मिलाकर बात इतना हुआ कि ये java dot util वाला जो पैकेज है उसी के अंदर scanner class डिफाइंड होता है। अगर आप ऐसे ही normally scanner S C dot next int कुछ भी आप लेने लगे, इंपोर्ट लेने लगे, इनपुट लेने लगे, तो वो काम नहीं करने वाला है। आपको सबसे पहले इंपोर्ट कराना होगा java dot util वाला जो पैकेज है scanner class को एक्सेस करने के लिए। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट कर दें। तब तक के लिए बाय।